नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Study Mitra Deepak पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, हम पढ़ने वाले हैं राजस्थान के प्रमुख अनुसंधान केंद्र, विश्वविद्यालय, संग्रहालय और संस्थान। ठीक है, जो भी प्रमुख होंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सिर्फ और सिर्फ नाम और वो कि राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है वो इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा। काफ़ी जो है मैं आपको ट्रिक के माध्यम से याद कराऊंगा। ठीक है, और इसकी जो पीडीएफ है वो आपको अपने टेलीग्राम चैनल Study Mitra Deepak पर मिल जाएगी, तो एक बार चैनल ज्वाइन कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं बीकानेर की। तो बीकानेर के अंदर देखो कौन-कौन से प्रमुख संस्थान हैं, एक बार आप नज़र डाल लीजिए। जैसे राजस्थान राज्य अभिलेखागार, राजस्थानी भाषा साहित्य एवं सांस्कृतिक अकादमी, राष्ट्रीय शुष्क बागवानी अनुसंधान केंद्र, राजस्थान पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय, इसके अलावा केंद्रीय ऊँट प्रजनन केंद्र, शार्दुल खेल विद्यालय, राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान केंद्र और अखिल भारतीय खजूर अनुसंधान केंद्र। ये सारे जो भी हैं बीकानेर जिले के अंदर स्थित हैं। इनको आप कुछ को जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ उससे आसानी से याद रख सकते हो, तो ध्यान देना। देखो बीकानेर में क्या आ रहा है, बिका, यानी कुछ ना कुछ सेल हुआ, मतलब कुछ ना कुछ चीज़ बिकी है। तो अभी अभी बीकानेर के अंदर क्या हुआ, लाखों के घोड़े और ऊँट बिक गए। ठीक है, ऊँट महोत्सव कहाँ आयोजित होता है, बीकानेर में होता है, ये तो आपको पता होगा, है ना। तो आप ध्यान रखो बीकानेर क्या है, तो भाई बीकानेर में कुछ ना कुछ बिका है। क्या बिका है, अभी अभी लाखों के घोड़े और ऊँट बिक गए। कारण क्या है कि वहाँ पर क्या पशु चिकित्सा और पशु विज्ञान विश्वविद्यालय है, जिससे क्या वहाँ के पशु काफ़ी स्वस्थ रहते हैं और उनके स्वास्थ्य का राज क्या है कि वो खजूर खाते हैं। ठीक है, तो अखिल भारतीय खजूर अनुसंधान केंद्र भी वहाँ पर स्थित है, इस कारण उनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है, इसलिए ऊँट और घोड़ों की जो है लाखों की बिक्री हुई अभी। तो अभी लाखों की बिक्री हुई तो अभिलेखागार है। ठीक है, इसके अलावा पशु चिकित्सा पशु विज्ञान विश्वविद्यालय बीकानेर में है। उसके अलावा घोड़ा अनुसंधान केंद्र बीकानेर में है, अखिल भारतीय खजूर अनुसंधान केंद्र वहाँ पर है और केंद्रीय ऊँट प्रजनन केंद्र जो हड़बीड़ बीकानेर के अंदर स्थित है। ठीक है, तो पाँच छः तो आपको याद हो गए होंगे इससे। इसके अलावा देखो बीकानेर और बागवानी, तो यहाँ से आप मैच कर लो बै और बै। ठीक है, तो बागवानी अनुसंधान केंद्र बीकानेर में, उसके अलावा भाषा साहित्य एवं सांस्कृतिक अकादमी भी बीकानेर के अंदर स्थित है। शार्दुल खेल विद्यालय भी जो है एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है, बीकानेर के अंदर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं जयपुर की। तो जयपुर में तो दोस्तों बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। देखो आप जैसे लिस्ट के अंदर देख रहे हो ना, इसकी लिस्ट आप ज़रूर से डाउनलोड कर लेना और एक बार पढ़नी पड़ेगी आपको, ठीक है, नहीं तो ये दिमाग से वापस निकल जाएंगे। तो जयपुर को कैसे याद करें भाई, बहुत सारे हैं। तो मैं आपको एक स्टोरी सुना रहा हूँ, अच्छे से सुनना है ना, समझने की कोशिश करना मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों बहुत सारे बच्चे क्या है तैयारी के लिए बाहर जाते हैं अपने घर से, है ना। कोई जयपुर जा रहा है, कोई कोटा जा रहा है, कोई जोधपुर जा रहा है, कहीं ना कहीं किसी उद्देश्य से पढ़ने के हिसाब से बाहर जाकर रहते हैं, हॉस्टल में रहते हैं, रूम लेकर रहते हैं। ठीक है, तो आपको भी जयपुर जाना है, जयपुर के संस्थान के लिए, है ना। तो जयपुर के संस्थान याद करने के लिए आपको जयपुर पढ़ने जाना है।
और आपका नाम होगा ललित। क्या नाम होगा आपका? ललित नाम है। अपना नाम चेंज कर लो अभी आप, ठीक है। क्या नाम है आपका? ललित है। और आप जा रहे हो जयपुर किसी संस्थान में पढ़ाई के लिए, और संस्थान का नाम क्या है? राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स। कौन सी? ये देखो यहाँ पर आना, राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के अंदर आप पढ़ने जा रहे हो और आपने वहाँ एडमिशन ले लिया है, ठीक है, जयपुर के अंदर स्थित है। अब वहाँ पर क्या पढ़ाया जा रहा है आपको स्कूल के अंदर? देखो वहाँ पर स्कूल पे आपको हिंदी पढ़ाई जा रही है, हिंदी के अलावा सिंधी भी पढ़ाई जा रही है, सिंधी विषय, हिंदी और सिंधी विषय पढ़ाए जा रहे हैं, उर्दू, संस्कृत, इसके अलावा ब्रजभाषा। कौन कौन से? हिंदी, सिंधी, उर्दू, संस्कृत और ब्रजभाषा, ये तो आपको वहाँ विषय पढ़ाए जा रहे हैं। इसके अलावा आपको वहाँ पर संगीत सिखाया जा रहा है और साथ में डांस भी सिखाया जा रहा है उस स्कूल में। कौन सी? राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के अंदर, ठीक है। क्या क्या? संगीत भी सिखाया जा रहा है और डांस भी सिखाया जा रहा है। डांस कौन सा? कथक, ठीक है। अब इन चीज़ों को पेश करने के लिए आपने जो संगीत सीखा, डांस सीखा, इनको पेश करने के लिए स्टेज भी दिया गया है, है ना, मंच उपलब्ध कराया गया है, जैसे आपके लिए जवाहर रंगमंच यानी जवाहर कला केंद्र, इसके अलावा रविंद्र मंच भी उपलब्ध कराया गया है, ठीक है, जहां आप अपने संगीत को पेश कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वापस से अब क्या आप ललित नाम के लड़के हो, ठीक है, तो राजस्थान ललित कला अकादमी आ जाएगा, यहाँ से देखो दिख रहा होगा ये ललित कला अकादमी। उसके अलावा आप जहाँ जयपुर जाओगे तो कहाँ कौन से स्कूल में एडमिशन लोगे? राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के अंदर। तो राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स जो है जयपुर के अंदर स्थित है। उसके बाद क्या है, आपने वहाँ पर कौन कौन सी भाषाएं सीखी? हिंदी, तो हिंदी ग्रंथ अकादमी वहाँ है, सिंधी अकादमी वहाँ है, उर्दू अकादमी वहाँ है, संस्कृत अकादमी भी स्थित है। उसके अलावा ब्रज भाषा भी। तो भाषाओं का सब कुछ जो है हिसाब किताब वो जयपुर के अंदर आपने सीख लिया, कौन सी? महारा राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के अंदर। इसके अलावा आपको वहाँ संगीत सिखाया गया, तो राजस्थान संगीत संस्थान भी जो है जयपुर के अंदर है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना, राजस्थान संगीत संस्थान जयपुर में है, लेकिन अगर आपको संगीत के साथ नाटक भी आता है, है ना, और नाटक भी सीखना है तो वो आपको जोधपुर जाना पड़ेगा। तो राजस्थान संगीत नाटक अकादमी जोधपुर में है, राजस्थान संगीत संस्थान जयपुर के अंदर है। फिर उस स्कूल में क्या कथक भी सिखाया गया आपको, डांस सिखाया गया, तो कथक केंद्र राजस्थान में जो है जयपुर के अंदर स्थित है। जवाहर कला केंद्र है, रविंद्र मंच है, मंच दिए गए आपको सीखने के लिए, वो पेश करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा अब बाहर जाते हैं तो क्या अपन पैसे मंगवाते हैं मम्मी पापा से, वे पैसे खर्च हो जाते हैं ना हर महीने, हॉस्टल में रह रहे हैं। तो यहाँ पर जयपुर में समस्या नहीं है, जयपुर के अंदर क्या फाइनेंस डिपार्टमेंट जयपुर में ही है, तो आपको पैसों की कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इसके अलावा जयपुर में घूमने की बहुत जगह हैं, आमेर, नाहरगढ़ और सिटी पैलेस, बहुत सारी जगह है, हवा महल, जहाँ आप घूम सकते हो। तो पर्यटन विकास निगम भी यहाँ आ गया, राजस्थान वित्त निगम भी आ गया। सुबह सुबह दूध की कोई दिक्कत नहीं होगी, डेयरी फेडरेशन यहीं पर स्थित है।
Rajasthan cooperative dairy federation limited यहीं पर स्थित है। इसके अलावा और क्या है, यहाँ पर आपको देखो सब्जियाँ ठीक ठाक रेट पे मिल जाएगी क्योंकि कृषि विपणन बोर्ड यहीं पर है। बिजली हमेशा टाइम पे मिलेगी आपको क्योंकि राज्य विद्युत मंडल है। अब इतनी सारी चीज़ें हैं और इसमें क्या रहोगे आप, सब कुछ इतने सारे विषय मिल गए, संगीत आप सीख रहे हो, है ना, उसके अलावा डांस भी सीख रहे हो, तो आप क्या हो गए, बिजी हो गए। तो बीज निगम भी यहाँ पर स्थित है जयपुर के अंदर। थोड़ा स्टोरी लंबी है लेकिन आप वो मतलब तरीके से अगर चलोगे आप एक वन बाय वन स्टेप से तो बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं होगी, क्योंकि ये एक के बाद एक कड़ी जुड़ रही है कि आप जो नॉर्मली आपके लाइफ में होता भी एक बच्चा जब बाहर जाता है तो ये सारी चीज़ें होती भी हैं, ठीक है। अब कौन कौन से और एक्स्ट्रा बच रहे हैं, तो देखो पंडित झाबरमल शर्मा शोध संस्थान ये भी जयपुर में है। राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान ये जयपुर के अंदर है, लेकिन अगर यूनिवर्सिटी आ जाती है राष्ट्रीय आयुर्वेद यूनिवर्सिटी तो वो दोस्तों जोधपुर के अंदर है ना। राजस्थान होम्योपैथिक विश्वविद्यालय है यहाँ पर। और कौन सी बच गई, राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद यहाँ पर है, और क्रीड़ा विश्वविद्यालय जो है वो झुंझुनू के अंदर है ना। परिषद जो है जयपुर में है और बाकी जो विश्वविद्यालय है वो कहाँ है, वो झुंझुनू जिले के अंदर स्थित है। अब देखो आपने इतनी सारी चीज़ें तो सीख ली, उसके अलावा अगर आपको मान लो प्राचीन इतिहास या और पढ़ने की इच्छा हो तो आप यहाँ की लाइब्रेरीज़ हैं, जैसे कि पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग जा सकते हो, पोथीखाना संग्रहालय जा सकते हो, अल्बर्ट हॉल संग्रहालय जा सकते हो और पुरानी जो इतिहास के बारे में अध्ययन कर सकते हो, ठीक है। ये म्यूजियम है सारे, अल्बर्ट हॉल, पोथीखाना, पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग, ये जयपुर के अंदर स्थित है। भारतीय रत्न एवं आभूषण संस्थान जो है जयपुर के अंदर स्थित है। तो काफ़ी सारे हैं दोस्तों जयपुर के जो मैंने आपको याद कराने की कोशिश की है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। काफ़ी सारे संस्थान हैं, इसकी पीडीएफ आपको जो है टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध हो जाएगी। जोधपुर, तो जोधपुर के अंदर हाई कोर्ट तो है ही, जानते ही हो आप। तो अपन पहले कानून के लिए जो है जोधपुर फेमस है तो कानून की बात ही कर लेते हैं। जैसे हाई कोर्ट है तो अब हाई कोर्ट भी क्या है, पूरा कानून, कानूनी क्षेत्र ही है पूरा। तो अब यहाँ से हम पकड़ते हैं इसकी सारी चीज़ें कानून वाली, राजस्थान हाई कोर्ट आ गया। उसके अलावा कोर्ट में क्या होता है, केस वेस होते हैं, तो पुलिस का लिंक भी कहीं ना कहीं से आ गया और लॉ का भी इसमें लिंक आ गया है। तो देखो भाई कोर्ट के अंदर वकील रहते हैं और वकील क्या करते हैं, लॉ करते हैं। तो राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय वो कहाँ स्थित है, जोधपुर के अंदर ही है। हाई कोर्ट भी जोधपुर में ही है और सेंट्रल जेल भी आपको पता है दोस्तों कहाँ है, जोधपुर के अंदर ही है। और जेल में कौन जाते हैं, अपराधी, अपराधियों को कौन लेकर जाती है, पुलिस। तो पुलिस यूनिवर्सिटी भी जोधपुर के अंदर ही स्थित है, ठीक है। और कानून की कोई चीज़ रह गई क्या भाई इसके अंदर देखते हैं। उच्च न्यायालय आ गया, पटेल विश्वविद्यालय आ गया, राष्ट्रीय विधि विद्या विधि विश्वविद्यालय आ गया। चलिए ये तो हो गई ख़त्म। अब बात करते हैं और संस्थानों की। तो देखो जोधपुर में एक वर्ड लेते हैं हम, जोधा। जोधा क्या लगाती है, काजल लगाती है और उसका रूप जो है बहुत सुंदर दिखता है काजल लगाने के बाद, ठीक है। तो काजल से देखो काजरी बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर के अंदर स्थित है। जोधा क्या लगाती है, काजल लगाती है और उसका रूप बहुत सुंदर दिखता है। तो रूपायन संस्थान बोरुंदा जोधपुर के अंदर स्थित है, ठीक है। रूपायन संस्थान भी जो है जोधपुर के अंदर है।
काजरी भी है और काजरी के बाद आफरी भी है। उसके बाद मरुस्थल वृक्षारोपण एवं अनुसंधान केंद्र, राजस्थानी शोध संस्थान, राजस्थानी संगीत नाटक अकादमी। राजस्थान संगीत संस्थान जो था वो जयपुर के अंदर था, है ना। और संगीत नाटक अकादमी जो है कहाँ है? जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। रूपायन संस्थान मैंने आपको भी बताया, रूपा वो जो जोधा का जो रूप है वो सुंदर है। मरुधर लोक कला मंडल, मारवाड़ लोक कला मंडल जोधपुर के अंदर स्थित है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राष्ट्रीय आयुर्वेद विश्वविद्यालय जोधपुर के अंदर स्थित है और अगर आयुर्वेद संस्थान आता तो वो जयपुर के अंदर है, ठीक है। Police university, law university Jodhpur के अंदर है। Air force flying college Jodhpur के अंदर है। पुस्तक प्रकाश संग्रहालय जोधपुर में है। राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान, अगर आपको राजस्थान के प्राचीन चीज़ों के बारे में जानना, प्राचीन ज्ञान लेना है तो आप चले जाओ राजस्थान प्राचीन विद्या प्रतिष्ठान जो कि जोधपुर के अंदर है, ठीक है। ये भी एग्जाम में काफ़ी बार आया है। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड ये भी जोधपुर के अंदर है। इसके अलावा केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र जो है वो अविकानगर टोंक में है, ये ध्यान रखना। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड जो है वो कहाँ है? वो जोधपुर में है। ऊँट प्रजनन केंद्र जो है वो बीकानेर में है। राष्ट्रीय प्रयोग रक्षा प्रयोगशाला यानी डिफेंस लेबोरेटरी जोधपुर में है। भारतीय हाथ करघा प्रौद्योगिकी संस्थान ये भी जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, उदयपुर के थोड़े से हैं वो देख लेते हैं। देखो उदयपुर के अंदर आपने जावर नाम सुना खनिज का, तो खनिज वगैरह के लिए फेमस है उदयपुर भी। तो राजस्थान राज्य खान एवं खनिज लिमिटेड सबसे नीचे दिख रहा होगा आपको, वो उदयपुर के अंदर है। इसके अलावा भारतीय लोक कला मंडल कहाँ है? उदयपुर में है। राजस्थान साहित्य अकादमी कहाँ स्थित है? उदयपुर जिले के अंदर स्थित है। माणिक्य लाल वर्मा आदिम जाति शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान काफ़ी बार एग्जाम में आया है। पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र, रेलवे ट्रेनिंग स्कूल, सरस्वती भंडार, सौर वेधशाला। सूरज क्या होता है? उदय होता है, तो सूरज और सौर, ठीक है, क्या होता है? उदय होता है, तो उदयपुर, सौर वेधशाला उदयपुर। खान वाला मैंने बता ही दिया आपको, फिर से एक बार बता देता हूँ। भारतीय लोक कला मंडल, राजस्थान साहित्य अकादमी, माणिक्य लाल वर्मा आदिम जाति शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान, पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र, रेलवे ट्रेनिंग स्कूल, सरस्वती भंडार, सौर वेधशाला, राजस्थान राज्य खान एवं खनिज लिमिटेड उदयपुर जिले के अंदर स्थित है। अजमेर के देख लीजिए, रेवेन्यू बोर्ड अजमेर में यानी राजस्व मंडल, और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यहाँ पर है, आरपीएससी यहाँ पर है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, मेयो कॉलेज है, और राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है वो तबीजी अजमेर के अंदर स्थित है, ठीक है। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तबीजी अजमेर में स्थित है। मेयो कॉलेज है, राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय जो कि किशनगढ़ से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है अजमेर में। आरपीएससी जो कि घूघरा घाटी पर स्थित है अजमेर के अंदर, ठीक है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यही है, राजस्थान राजस्व मंडल भी अजमेर जिले के अंदर स्थित है।
चलिए एक लास्ट स्लाइड और है, इसमें देख लेते हैं। जैसे टोंक के अंदर क्या क्या है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अरबी फारसी शोध संस्थान, वनस्थली विद्यापीठ, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान अविकानगर टोंक जिले के अंदर स्थित है। टोंक को ऐसे याद कर लो कि भेड़ जो है टिकटॉक टिकटॉक चलती है। भेड़ कैसे चलती है? टिकटॉक टिकटॉक चलती है कहाँ? जंगल में, यानी वन में चलती है। और चलते चलते कैसे बात करती है, कौन सी भाषा में? अरबी और फारसी भाषा में बात करती है। टोंक, ठीक है। भेड़ जो है टिकटॉक टिकटॉक चलती है और चलते चलते वन के अंदर चलती रहती है और अरबी फारसी भाषा में बात करती है। तो तीनों आपको यहाँ से याद हो जाएंगे। कोटा में है राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय। उसके बाद आते हैं हम झुंझुनू की, तो राजस्थान क्रीड़ा विश्वविद्यालय जो खेल यूनिवर्सिटी है वो झुंझुनू के अंदर स्थित है। क्रीड़ा परिषद जो थी वो थी जयपुर के अंदर। इसके अलावा Birla institute of technology and sciences, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग शोध संस्थान सीरी पिलानी झुंझुनू के अंदर स्थित है। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र भरतपुर के अंदर स्थित है, सेवर के अंदर है, ठीक है। काफ़ी बार एग्जाम में आया, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर के अंदर स्थित है। भीलवाड़ा टेक्सटाइल सिटी है ये राजस्थान की अपनी, तो textile Manikyalal Verma textile institute भी जो है यहाँ स्थित है। राजस्थानी पंजाबी भाषा अकादमी पंजाब के पास में कौन सा जिला पड़ रहा है? श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़। तो दो जिलों में से कोई सा भी एक जिला, ये ध्यान रखना कि ये तो लगाना ही है अपने को, जो पंजाब के पास है। दो ही तो जिले टच होते हैं, श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़। तो श्रीगंगानगर ध्यान रखना अपने को, पंजाबी भाषा अकादमी श्रीगंगानगर। जैसलमेर में है जैन भद्र सूरी ज्ञान भंडार, जैसलमेर जिले के अंदर स्थित है। अलवर के अंदर राजकीय शुकर फॉर्म है। नागौर के अंदर हस्त उपकरण डिजाइन विकास और प्रशिक्षण केंद्र स्थित है। और भवानी नाट्यशाला जो है वो झालावाड़ जिले के अंदर स्थित है। चलिए अब थोड़ा सा देख लेते हैं प्रश्न, अगर हमको याद हुए हैं तो। सबसे पहला दोस्तों देखो असंगत चुनना है, तो राष्ट्रीय शुष्क बागवानी अनुसंधान केंद्र जो है वो बीकानेर में है। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र तबीजी अजमेर में स्थित है। भारतीय लोक कला मंडल उदयपुर के अंदर है। भारतीय संगीत नाटक अकादमी, देखो संगीत तो केवल आपने कहा जयपुर के अंदर सीखा था, केवल संगीत, और उसके साथ आपको डांस भी सिखाया गया था यानी कथक। तो वो भारतीय जो राजस्थान संगीत संस्थान जो था वो तो जयपुर में था, और कथक केंद्र जो है वो भी जयपुर के अंदर था। यहाँ पर संगीत के साथ अगर आपको नाटक भी सीखना है तो जोधपुर जाना पड़ेगा, ना कि जयपुर, ठीक है। तो चौथा ऑप्शन यहाँ गलत हो जाएगा। ये क्या आएगा इसका चौथा है जो है जोधपुर आता तो सही होता। चलिए आगे देखते हैं आरपीएससी राजस्थान लोक सेवा आयोग जोधपुर, सही जोड़े का चयन करना है। तो ये तो अजमेर में है। राजस्थानी शोध संस्थान ये कहाँ स्थित है? ये जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। और राजस्थानी राज्य अभिलेखागार ये बीकानेर में स्थित है, तो तीसरा बिल्कुल सही है। और अरबी फारसी शोध संस्थान जो है टिक टिकटॉक टिकटॉक चलती है ना भेड़, तो वो टोंक जिले के अंदर स्थित है। तो यहाँ पर सही जोड़ा कौन सा है? राजस्थान राज्य अभिलेखागार।
चलिए फिर से संगत चुनना है। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर, सही है। राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी उदयपुर, ये गलत है। राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर में है। जैन भद्र सूर्य ज्ञान भंडार जैसलमेर में। तो दूसरा ऑप्शन जो है हिंदी, सिंधी, उर्दू, संस्कृत, ब्रजभाषा, ये हमने सब जयपुर के अंदर सीखी थी, है ना। कौन कौन सी? हिंदी, सिंधी, उर्दू, संस्कृत और ब्रजभाषा। चलिए सही जोड़े का चयन करें। रूपायन संस्थान बोरुंदा जोधपुर के अंदर है, तो ये तो सही नहीं है। भवानी नाट्यशाला झालावाड़ में है, ना कि कोटा में। पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर में है, ना कि बीकानेर में। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान टोंक जिले के अंदर स्थित है, तो ये एकदम सही है, ठीक है। तो चौथा ऑप्शन यहाँ पर मैच कर रहा है। चलिए आगे देखते हैं। असंगत चुनना है। राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र बाड़मेर, ये बीकानेर के अंदर है। मैंने आपको बताया था बीकानेर में बिका कुछ ना कुछ बिका। क्या बिके थे? अभी अभी लाखों के घोड़े और ऊँट बिक गए, ठीक है, क्योंकि उनका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है, इसलिए क्योंकि पशु चिकित्सालय वहाँ वहीं पर है, पशु चिकित्सा यूनिवर्सिटी। चलिए अल्बर्ट हॉल संग्रहालय जयपुर में है, एकदम सही है। तो पहला यहाँ पर गलत आ जाता है। राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र जो है बीकानेर के अंदर है, ना कि बाड़मेर में। राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान जोधपुर, हस्त उपकरण डिजाइन विकास और प्रशिक्षण केंद्र नागौर में है। निम्नलिखित में सही जोड़े का चयन करना है हमको यहाँ पर। राजस्थान पशु चिकित्सा पशु विज्ञान विश्वविद्यालय, अभी मैंने आपको बताया था जस्ट, कहाँ है? बीकानेर में है, तो ये पहला गलत है। राजस्थान होम्योपैथिक विश्वविद्यालय ये जयपुर में है, ना कि बीकानेर में, तो दूसरा भी मैच नहीं कर रहा। एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज जोधपुर में ये मैच कर रहा है, ये सही है। और माणिक्य लाल वर्मा आदिम जाति शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान जो है वो उदयपुर के अंदर है, ना कि डूंगरपुर में, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा मैच नहीं कर रहा था, वो सॉरी मैच हमको सही जोड़ा चयन करना था, तो तीसरा एकदम सही जोड़ा है। तो दोस्तों ये था वीडियो, आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।